सोमवार के दिन अगर आप महादेव के बारह नाम लेंगे तो सोचिए आप अपनी कितनी बड़ी मदद करेंगे। आपको अपनी राशि के हिसाब से किस ज्योतिर्लिंग की पूजा से सबसे ज्यादा लाभ होगा और कैसे पूजा करनी है वो बताऊंगी। वैसे तो 12 के 12 राशि के ज्योतिर्लिंग आपके कष्ट दूर करते हैं, आपकी जिंदगी से संकट को मिटाते हैं, लेकिन अगर आप अपनी राशि के हिसाब से किसी विशेष ज्योतिर्लिंग की सही तरीके से पूजा करेंगे तो आप घर पर होने वाली अपनी प्रॉब्लम्स को दूर करेंगे, शिवजी की कृपा ज्यादा प्राप्त करेंगे और साथ के साथ आपको आपकी राशि के हिसाब से प्लैनेटरी पोजीशंस की स्ट्रेंथ भी मिलेगी। तो अपनी राशि के हिसाब से ज्योतिर्लिंग की पूरी जानकारी आपको देती हूँ। मेष राशि के लोग सोमनाथ ज्योतिर्लिंग की पूजा करें। जी हाँ, मेष राशि वालों को सोमनाथ जी जो ज्योतिर्लिंग है वहां की पूजा करनी चाहिए और पंचामृत से करनी चाहिए। गंगा जल, दूध, दही, शहद और घी को मिलाकर करनी चाहिए। पंचामृत का निर्माण किया जाता है। शिव परिवार को पंचामृत अर्पण करने का भी विशेष महत्व है। पंचामृत से शिवजी की पूजा अगर आप सोमवार को करते हैं तो हर मन्नत पूरी होती है। वृषभ राशि वालों को मल्लिकार्जुन ज्योतिर्लिंग का ध्यान करते हुए ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करते हुए कच्चे दूध, दही और सफेद फूल के साथ मल्लिकार्जुन ज्योतिर्लिंग की पूजा करनी चाहिए। शिवजी को प्रसन्न कर उनका आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए दूध से अभिषेक करना चाहिए। भगवान शिव के प्रकाशमय स्वरूप का मानसिक ध्यान करना चाहिए। तांबे के पात्र में दूध भरकर पात्र को चारों ओर से कुमकुम का तिलक करके ओम श्री कामधेनवे नमः का जाप करते हुए पात्र पर मौली बांधकर पंचाक्षरी मंत्र ओम नमः शिवाय का जाप करते हुए फूलों की कुछ पंखुड़ियां अर्पित करें। शिवलिंग पर दूध की पतली धार बताते हुए आप रुद्र अभिषेक करें। अभिषेक करते हुए ओम सकल लौकिक गुरुवे नमरु मंत्र का जाप करें। अब हम बात करेंगे मिथुन राशि वाले लोगों की। मिथुन राशि वाले लोगों को महाकालेश्वर ज्योतिर्लिंग के दर्शन करने चाहिए। दर्शन करते हुए ओम नमो भगवते रुद्राय मंत्र का आपको जाप करना चाहिए। अगर आप दर्शन नहीं कर सकते, इन ज्योतिर्लिंगों की तस्वीर अपने मंदिर में रखिए और ये पूजा कीजिए। आपको हरे फलों का रस, मूंग, बेलपत्र आदि से उज्जैन स्थित महाकालेश्वर ज्योतिर्लिंग की पूजा करनी चाहिए। महाकालेश्वर कालों के काल हैं, इनकी पूजा करने वालों को अकाल मृत्यु का भय नहीं रहता। महाकालेश्वर ज्योतिर्लिंग के दर्शन और पूजा करनी चाहिए। महाकालेश्वर के शिवलिंग को दूध में शहद मिलाकर स्नान कराएं और बिल पत्र पर शमी के पत्ते चढ़ाएं।
शिव को प्रसन्न कर उनका आशीर्वाद पाने के लिए दूध से अभिषेक करें। कर्क राशि के लोगों को ओंकारेश्वर ज्योतिर्लिंग के दर्शन करने चाहिए, पूजा करनी चाहिए। मध्य प्रदेश में नर्मदा तट पर बसा ओंकारेश्वर ज्योतिर्लिंग है। इस राशि वालों को महाशिवरात्रि के दिन शिव के इसी रूप की पूजा करनी चाहिए। जा नहीं सकते, फोटो से तो कर सकते हैं। ओंकारेश्वर का ध्यान करते हुए शिवलिंग को पंचामृत से स्नान कराएं। इसके बाद अपामार्ग और बिलपत्र चढ़ाएं। सिंह राशि के लोगों को वैद्यनाथ ज्योतिर्लिंग, बाबा वैद्यनाथ ज्योतिर्लिंग की पूजा करनी चाहिए। ऐसे जातक कारोबार, परिवार, राजनीति, स्वास्थ्य को लेकर परेशान हो, उन्हें महाशिवरात्रि में शिवलिंग को जल में दूध, दही, गंगा जल, मिश्री मिलाकर इसके साथ साथ जब आप ये रुद्र अभिषेक करें तो ओम जटाधाराय नमः मंत्र का जाप करते हुए अभिषेक करना चाहिए। कन्या राशि की अगर हम बात करें तो आपको भीमा शंकर ज्योतिर्लिंग, जी हाँ, भीमा शंकर ज्योतिर्लिंग की पूजा करनी चाहिए। महाराष्ट्र में भीमा नदी के किनारे बसा भीमा शंकर ज्योतिर्लिंग। इस राशि वाले भीमा शंकर को प्रसन्न करने के लिए दूध में घी मिलाकर शिवलिंग को स्नान कराएं। अभी सिर्फ छह राशियों की जानकारी दी है, आगे आपको छह और राशियों के बारे में बताऊंगी। शो देखते रहिए, इसी शो पर आगे बात होगी। अभी आगे बढ़ते हैं। देखिए, मंडे के दिन सुबह सुबह उठते होंगे, परिवार वालों को ऑफिस जाना रहता होगा, आप किचन में लग जाती होंगी। सब रूटीन को फॉलो कीजिए, लेकिन एक काम जरूर कीजिए, अगर डेली नहीं भी कर सकती हैं तो मंडे से शुरू कीजिए, अगले मंडे कीजिए, आज शाम को भी कर सकती हैं सूरज ढलने से पहले पहले। आपको बारह ज्योतिर्लिंगों के मंत्र बता रही हूँ, इनका जाप कीजिए, जितनी देर भी श्रद्धा से कर सकें कीजिए। मंत्र नोट कीजिए, बहुत आराम से बोलूंगी। पहला मंत्र है ओम श्री सोमेश्वराय नमः। दूसरा ओम श्री सोमनाथाय नमः। तीसरा ओम श्री रामेश्वराय नमः। चौथा ओम श्री मल्लिकार्जुनाय नमः। पांचवा ओम श्री भीमाशंकराय नमः। सिक्स्थ ओम श्री बैजनाथाय नमः। सातवां ओम श्री त्र्यंबकेश्वराय नमः। आठवां ओम श्री विश्वनाथाय नमः। नौवां ओम श्री महाकालेश्वराय नमः। दसवां ओम श्री नागेश्वराय नमः। ग्यारहवां ओम श्री केदारनाथाय नमः। और बारहवां है ओम श्री घृष्णेश्वराय नमः। अभी मैंने आपको छह राशियों के बारे में और बताना है, ज्योतिर्लिंग से उनका संबंध बताना है, ये सारी चीजें आपको आगे बतानी है। वेट नहीं कराऊंगी, अभी बताने जा रही हूं। सुनिए, तुला से लेकर मीन राशि वाले लोगों को किस ज्योतिर्लिंग की पूजा करनी है और कैसे। तुला राशि वाले लोगों को रामेश्वर ज्योतिर्लिंग, जी हाँ, रामेश्वर ज्योतिर्लिंग की पूजा करनी चाहिए।
अब ये तमिलनाडु स्थित भगवान राम द्वारा स्थापित रामेश्वर ज्योतिर्लिंग है। भगवान राम ने सीता मैया की तलाश जब शुरू की तो समुद्र पर सेतु निर्माण के लिए इस ज्योतिर्लिंग की स्थापना की थी। महाशिवरात्रि के दिन इसके दर्शन से मैरिड लाइफ में प्रेम और एक जो अटैचमेंट होती है वो बनी रहती है। जो लोग इस दिन रामेश्वर ज्योतिर्लिंग का दर्शन नहीं कर सकते हैं वो तस्वीर करें और तस्वीर के दर्शन पर दूध में बताशा मिलाकर शिवलिंग को स्नान कराएं और आग का फूल शिवजी पर अर्पित करें। वृश्चिक राशि वाले लोग नागेश्वर ज्योतिर्लिंग जो कि गुजरात में द्वारका जिले में है, वहां पर नागेश्वर ज्योतिर्लिंग की पूजा करनी चाहिए। महाशिवरात्रि के दिन इनका दर्शन करने से दुर्घटनाओं से बचाव होता है। जो लोग इस दिन नागेश्वर ज्योतिर्लिंग का दर्शन नहीं कर सकते हैं वो दूध और धान के लावा से शिवजी की पूजा करें। शिवजी को गेंदे का फूल, शमी और बेलपत्र चढ़ाएं। वृश्चिक राशि के जातक ह्रीम ओम नमः शिवाय ह्रीम मंत्र का जाप करें। धनु राशि के लोग सैजिटेरियंस, आप लोगों को विश्वनाथ ज्योतिर्लिंग जो कि वाराणसी में स्थित है, काशी विश्वनाथ ज्योतिर्लिंग की पूजा करनी चाहिए। सावन के महीने में महाशिवरात्रि के दिन गंगा जल में केसर मिलाकर शिवजी को अर्पित करना चाहिए। बिलपत्र और पीला और लाल कनेर शिवलिंग पर चढ़ाना चाहिए। धनु राशि वालों के लिए मंत्र है ओम तत्पुरुषाय विद्महि महादेवाय धीमहि तन्नो रुद्र प्रचोदयात्। इस मंत्र से शिवजी की पूजा करें। मकर राशि वाले लोगों को त्र्यंबकेश्वर ज्योतिर्लिंग जो कि नासिक में स्थित है उनकी पूजा करनी चाहिए। ये ज्योतिर्लिंग आपको जैसे मैंने बताया नासिक में है। महाशिवरात्रि के दिन इसकी पूजा करने से, इनकी पूजा गंगा जल में गुड़ मिलाकर करने से, शिवजी का जल अभिषेक करने से सारी मनोकामनाएं पूरी होती हैं। शिवजी को नीले रंग का फूल और धतूरा चढ़ाएं। मकर राशि के लिए मंत्र है त्र्यंबकेश्वराय का ध्यान करते हुए इनको जाप करना है। ओम नमः शिवाय पांच माला का जाप करें। अब हम कुंभ राशि की बात करेंगे। कुंभ राशि वाले लोगों को केदारनाथ ज्योतिर्लिंग, जी हाँ, जो कि उत्तराखंड में स्थित है केदारनाथ ज्योतिर्लिंग, इनकी पूजा करनी चाहिए। केदारनाथ शिवलिंग जी को पंचामृत से स्नान कराना चाहिए। इसके बाद कमल का फूल धतूरा चढ़ाएं। इस राशि के लोग अपने कार्य बिना किसी मदद के करना चाहते हैं, गुस्सा रहता है पर जल्दी ही शांत हो जाते हैं। मीन राशि के लोग गिरीशनेश्वर ज्योतिर्लिंग जो कि महाराष्ट्र के औरंगाबाद में स्थित है, इनकी पूजा करनी चाहिए। अब खास बात क्या है, आप कैसे पूजा करेंगे? सावन के महीने में दूध में केसर डालकर शिवलिंग को स्नान कराना चाहिए। इतना सा डालें, हाँ, बाकी किसी गरीब को दें। स्नान के पश्चात शिवजी को गाय के घी और शहद अर्पित करें। कनेर का पीला फूल और बिलपत्र शिवजी को चढ़ाना चाहिए।
मैं आपको एक और सलाह दूंगी, आप अगर कहीं नहीं जा सकते हैं तो घर के पास जो भी ज्योतिर्लिंग है या मंदिर है वहां जाइए, क्योंकि भगवान आपकी श्रद्धा देखते हैं और जो आप कर सकें वही कीजिए, इतना काफी है। महादेव आप पर कृपा जरूर करेंगे।